नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको suchkank यानी index 2022 टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक में मैं आपको जनवरी से मार्च 2022 तक इंडेक्स पढ़ाने वाला हूँ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में आपसे पूछे जा सकते हैं वो मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी विश्व खुशहाली suchkank 2022 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 136वें स्थान पर रहा है भारत विश्व खुशहाली suchkank 2022 में। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। विश्व खुशहाली suchkank 2022 में भारत ने 136वां स्थान हासिल किया है। विश्व खुशहाली suchkank के दस दसवें संस्करण के अनुसार इस साल के इंडेक्स में कुल 146 देश, देशों को स्थान दिया गया है। विश्व खुशहाली suchkank में जीडीपी लेवल, जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्प चुनने की आज़ादी, उदारता और भ्रष्टाचार की धारणा जैसे कारकों पर रैंक दी जाती है। संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक suchkank में फिनलैंड पांचवें साल भी दुनिया का सबसे खुशहाल देश चुना गया है, ये भी आपको याद रखना है। वहीं अफगानिस्तान सबसे नाखुश देश माना गया है, मतलब जाने की सबसे बॉटम पे अफगानिस्तान रहा है। इस suchkank में पाकिस्तान को 121वां पायदान प्राप्त हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। तो इन क्वेश्चनों में फ्रेंड्स आपको टॉप तीन पता होने बहुत ज़रूरी हैं, तो उनके बारे में आपको बता देता हूँ। जो शीर्ष पर तीन देश रहे हैं इस सूची में, फिनलैंड टॉप पर रहा है, उसके बाद डेनमार्क और थर्ड पे आइसलैंड रहा है। और इस रिपोर्ट को जारी की है संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क ने। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। वर्ष 2022 में जारी भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 के अनुसार पत्रकारों पर सबसे ज़्यादा हमले किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुए हैं? तो इसका सही आंसर है option C, Jammu Kashmir. Important points, वर्ष 2022 में जारी इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 को हाल ही में rights and risk analysis group द्वारा जारी किया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक देश में 13 मीडिया हाउस और अखबारों को निशाना बनाया गया, 108 पत्रकारों पर हमला किया गया और 6 पत्रकार मारे गए इसमें। साथ ही 8 महिला पत्रकारों को गिरफ्तारी, सम्मन और एफआईआर का सामना करना पड़ा। और इस सूची में टॉप तीन राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं। टॉप पर जम्मू कश्मीर, दूसरे पर उत्तर प्रदेश और तीसरे पर मध्य प्रदेश। और इस रिपोर्ट को जारी किया है rights and risk analysis group और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। Next question, Henley passport index 2022 quarter one में भारत किस स्थान पर आया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, तिरासीवें स्थान पर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। Important information, Henley passport index दुनिया के सभी पासपोर्टों की मूल रैंकिंग है, जो ये बताता है कि किसी एक विशेष देश का पासपोर्ट धारक कितने देशों में बिना पूर्व वीज़ा के यात्रा कर सकता है। ये इंडेक्स मूलतः डॉक्टर Christian H Kälin Henley and Partners के अध्यक्ष जो थे द्वारा स्थापित किया गया था। तो इस इंडेक्स में टॉप पर देश रहा है जापान और सिंगापुर, जर्मनी और दक्षिण कोरिया। सबसे कम शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? अफगानिस्तान का, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इस रिपोर्ट को जारी किया है Henley and Partners research team ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार किस कंपनी ने 2021 में इंटेल को दुनिया की शीर्ष सेमीकंडक्टर कंपनी के रूप में पीछे छोड़ दिया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सैमसंग कंपनी ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। अनुसंधान firm Counterpoint Technology Market Research द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण कोरियाई इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण की दिग्गज कंपनी सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स ने यूएस चिप मेकर इंटेल को पीछे छोड़ दिया है और 2021 में राजस्व के मामले में दुनिया की अग्रणी चिप मेकर बन गई है। तो इस सूची में टॉप तीन कंपनियां रही हैं। टॉप पर सैमसंग आई है, दूसरे पर इंटेल रही है और तीसरे पर एसके हाइनिक्स रही है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है Counterpoints Technology Market Research ने। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2022 को किसने जारी किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, विश्व आर्थिक मंच ने, जिसे हम WEF कहते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये रिपोर्ट व्यापार, सरकार और समाज के विशेषज्ञों और वैश्विक नेताओं की वैश्विक जोखिम धारणाओं को ट्रैक करती है। ये रिपोर्ट पांच श्रेणियों यानी कि आर्थिक श्रेणी, पर्यावरण श्रेणी, भू राजनीतिक श्रेणी, सामाजिक श्रेणी और तकनीकी श्रेणी में जोखिमों की जांच करती है। और इसका ये संस्करण सतारवां था, ये आपको याद रखना है। Next question, Hurun Research Institute द्वारा जारी report Hurun global U forty स्वनिर्मित अरबपति 2022 में भारत किस स्थान पर आया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, चौथे स्थान पर। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। ह्यूरन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ह्यूरन ग्लोबल यू फोर्टी स्वनिर्मित अरबपति 2022 रिपोर्ट को जारी किया है, जिसमें भारत छह स्वनिर्मित अरबपतियों के साथ चौथे स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट में 40 साल या उससे कम उम्र के दुनिया में स्वनिर्मित अरबपतियों को रैंक दी जाती है। ह्यूरन ग्लोबल यू फोर्टी स्वनिर्मित अरबपति 2022 रिपोर्ट के अनुसार मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग 40 साल से कम उम्र के दुनिया के सबसे अमीर स्वनिर्मित अरबपति हैं। और इस रिपोर्ट में शीर्ष तीन देशों के नाम भी आपको बता देता हूं। अमेरिका, जिसमें सैंतीस स्वनिर्मित अरबपति हैं, चीन में 25, यूनाइटेड किंगडम में 8। और रिपोर्ट को जारी किया है ह्यूरन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 क्वार्टर एक में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जापान और सिंगापुर।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दुनिया के सभी पासपोर्टों की मूल रैंकिंग है, जो ये बताता है कि किसी एक विशेष देश का पासपोर्ट धारक कितने देशों में बिना पूर्व वीज़ा के यात्रा कर सकता है। इस रिपोर्ट में भारत तिरासीवें स्थान पर आया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इस सूची में टॉप पर तीन देश रहे हैं, टॉप पर जापान और सिंगापुर, दूसरे स्थान पर जर्मनी और दक्षिण कोरिया, और तीसरे स्थान पर फिनलैंड, इटली, स्पेन और लग्जमबर्ग, इन चारों ने तीसरा स्थान हासिल किया है। रिपोर्ट को जारी किया है Henley and partners research team ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी यूएनईपी द्वारा जारी वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, मुरादाबाद, भारत का। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा जारी वा, वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत का मुरादाबाद शहर दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर बना है। मुरादाबाद में अधिकतम 114 डेसिबल ध्वनि प्रदूषण दर्ज किया गया है। ये वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट तीन पर्यावरणीय मुद्दों मुद्दों की पहचान कर उनके समाधान के उपाय प्रदान करती है ताकि जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण एवं जैव विविधता के नुकसान के संकट को संबोधित किया जा सके। और विश्व स्तर पर टॉप तीन शहरों के नाम भी आपको बता देता हूँ। टॉप पर रहा है बांग्लादेश का ढाका, जिसने 119 डेसिबल ध्वनि प्रदूषण किया है। दूसरे स्थान पर भारत का मुरादाबाद 114 डेसिबल ध्वनि प्रदूषण के साथ। तीसरे स्थान पर पाकिस्तान का इस्लामाबाद रहा है 105 डेसिबल ध्वनि प्रदूषण के साथ। और इस रिपोर्ट को जारी किया है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी यूएनईपी और इसका मुख्यालय नैरोबी, केनिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, गुजरात राज्य। गुजरात राज्य लगातार दूसरे वर्ष नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक 2021 में शीर्ष स्थान पर रहा है। निर्यात तत्परता सूचकांक निर्यात क्षमता और प्रदर्शन के मामले में राज्यों की तैयारी और प्रदर्शन के आधार पर रैंक देता है। ये रिपोर्ट का दूसरा संस्करण है। ये भी आपको याद रखना है कि इस रिपोर्ट का ये दूसरा संस्करण था। केंद्र शासित प्रदेश या राज्य जैसे लक्षद्वीप, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, लद्दाख और मेघालय इस रिपोर्ट में सबसे खराब स्थान पर रहे हैं। इस रिपोर्ट में शीर्ष तीन राज्यों की सूची आपको बता देता हूँ। टॉप पर गुजरात, उसके बाद महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर कर्नाटक रहा है। और रिपोर्ट को जारी किया है नीति आयोग ने, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। Next question, Swiss firm IQ Air द्वारा वर्ष 2022 में जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 में दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, नई दिल्ली, भारत की। स्विस फर्म आईक्यू एयर द्वारा वर्ष 2022 में की विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार नई दिल्ली लगातार दूसरे वर्ष दुनिया के सबसे प्रदूषित राजधानी बनी है। इस रिपोर्ट के अनुसार बांग्लादेश विश्व स्तर पर सबसे प्रदूषित देश रहा है। उसके बाद चाड, पाकिस्तान और तजाकिस्तान रहे हैं। टॉप तीन प्रदूषित राजधानियों के नाम आपको बता देता हूँ। टॉप पर नई दिल्ली रहा है, दूसरे पर ढाका बांग्लादेश का और तीसरे पर एन जमेना जो कि चाड का है। और रिपोर्ट को जारी किया है आई क्यू एयर ने, मुख्यालय है इसका गोल्डेज स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्विस फर्म IQ एयर द्वारा वर्ष 2022 में जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 में दुनिया का सबसे ज़्यादा प्रदूषित देश कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है option C Bangladesh. Swiss firm IQ Air द्वारा वर्ष 2022 में जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 के अनुसार बांग्लादेश सबसे प्रदूषित देश बना है। वहीं भारत सबसे ज़्यादा प्रदूषित देशों की सूची में पाँचवें स्थान पर रहा है। स्विस संगठन IQ एयर द्वारा 2021 की विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट WHO वायु गुणवत्ता दिशा निर्देश निर्देशों पर आधारित पहली प्रमुख वैश्विक वायु गुणवत्ता रिपोर्ट है। और इस रिपोर्ट में टॉप तीन प्रदूषित देश रहे हैं, बांग्लादेश टॉप पर, उसके बाद चाड और तीसरे स्थान पर पाकिस्तान रहा है। इस रिपोर्ट को जारी किया है IQ एयर ने, मुख्यालय है गोल्डेज स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट फ्रैंक द्वारा वर्ष 2022 में जारी ग्लोबल होम प्राइस सूचकांक क्वार्टर चार 2021 में भारत के स्थान पर आया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इक्यावनवें स्थान पर। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। नाइट फ्रैंक द्वारा वर्ष 2022 में जारी ग्लोबल होम प्राइस सूचकांक क्वार्टर चार 2021 में भारत ने अपनी रैंक में पाँच स्थानों का सुधार किया है। भारत आवास मूल्य दरों में 2.1 प्रतिशत वृद्धि के साथ इक्यावनवें स्थान पर रहा है। भारत को वर्ष 2020 की चौथी तिहाई में छप्पनवें स्थान पर रखा गया था। ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स आधिकारिक आंकड़ों का उपयोग करके दुनिया भर में छप्पन देशों और क्षेत्रों में आवासीय मूल्यों में मूवमेंट को चेक करता है। और इस सूची में टॉप तीन देश रहे हैं, तुर्की टॉप पर रहा है, उसके बाद न्यूजीलैंड रहा है और तीसरे स्थान पर चेक गणराज्य रहा है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है नाइट फ्रैंक ने और इसका मुख्यालय है इंग्लैंड के लंदन में। Next question, research platform Hurun द्वारा जारी M three M global rich list 2022 report के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Mukesh Ambani. Reliance Industries Limited के अध्यक्ष Mukesh Ambani Hurun global rich list 2022 के शीर्ष 10 चार्ट में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय हैं। पिछले एक साल में उनकी संपत्ति 24 फीसदी बढ़कर 103 अरब डॉलर हो गई है। और विश्व में शीर्ष जो तीन अरबपति रहे हैं उनके नाम आपको बता देता हूं। पहले स्थान पर एलन मस्क रहे हैं जो कि टेस्ला और स्पेसएक्स के मालिक हैं, उनकी संपत्ति 205 अरब डॉलर है। दूसरे स्थान पर जेफ बेजोस अमेजोन के मालिक हैं, उनकी संपत्ति 188 अरब डॉलर है। तीसरे स्थान पर बर्नार्ड अर्नॉल्ड हैं जो कि LVMH के मालिक हैं। इनकी संपत्ति एक सौ तिरपन अरब डॉलर है। Next question, centre for science and environment जिसे सी एस आई कहते हैं द्वारा जारी report all India winter air quality analysis में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश का Ghaziabad. Centre for science and environment द्वारा जारी all India winter air quality analysis report के अनुसार गाजियाबाद भारत का सबसे प्रदूषित शहर है। यहाँ पर पर्टिकुलेट मैटर 2.5 औसत 178 माइक्रोग्राम प्रति क्यूबिक मीटर प्रदूषण दर्ज किया गया है। इसके बाद दिल्ली में सर्दियों का औसत 170 माइक्रोग्राम प्रति क्यूबिक मीटर प्रदूषण दर्ज किया गया है। उत्तर भारत में जो प्रदूषित शहर है उनके बारे में आपको बता देता हूँ। इसमें है फरीदाबाद, मानेसर, बागपत, नोएडा, गुरुग्राम, मेरठ और हापुड़। पूर्वी क्षेत्र में प्रदूषित शहर है सिवान जो कि बिहार में है। पश्चिम क्षेत्र में प्रदूषित शहर है अंकलेश्वर गुजरात का। मध्य, मध्य क्षेत्र में प्रदूषित शहर है सिंगरौली जो कि मध्य प्रदेश में है। और दक्षिण क्षेत्र में सबसे प्रदूषित शहर है कलबुर्गी और हैदराबाद। इस रिपोर्ट में उत्तर भारत का शहर श्रीनगर सबसे स्वच्छ शहर पाया गया है, यह भी आपको याद रखना है। और टॉप तीन प्रदूषित शहरों की सूची है। टॉप पर गाजियाबाद है, दूसरे पर दिल्ली है, तीसरे पर फरीदाबाद है। रिपोर्ट को जारी किया है centre for science and environments ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लूमबर्ग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार इक्विटी मार्केट कैपिटलाइजेशन, जिसे हिंदी में इक्विटी बाजार पूंजीकरण के मामले में भारत के स्थान पर रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पांचवें स्थान पर। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। भारत 3.21 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर के कुल इक्विटी पूंजीकरण के साथ पहली बार बाजार पूंजीकरण के मामले में दुनिया के पांचवें स्थान पर पहुंच गया है। अब मैं आपको बाजार पूंजीकरण के बारे में बता देता हूं, जिसे मार्केट कैपिटलाइजेशन कहते हैं। बाजार पूंजीकरण सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाले कंपनी के स्टॉक के बकाये शेयरों का कुल बाजार मूल्य है। मार्केट कैप की गण-, गणना कंपनी के कुल बकाये शेयरों को एक शेयर के मौजूदा बाजार मूल्य से गुना करके की जाती है। तो इस सूची में टॉप तीन देश रहे हैं, पहले पर अमेरिका रहा है, दूसरे पर चीन और तीसरे पर जापान। और रिपोर्ट को जारी किया है ब्लूमबर्ग ने, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे कम मातृ मृत्यु अनुपात, जिसे इंग्लिश में मैटरनल मोर्टेलिटी रेट कहते हैं, में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, केरल राज्य। केंद्र सरकार द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार केरल राज्य का मातृ मृत्यु अनुपात यानी एमएमआर 42 लाख जीवित जन्म से गिरकर 30 लाख जीवित जन्म हो गया है। केरल ने वर्ष 2020 में ही मातृ मृत्यु अनुपात के संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्षणों को हासिल कर लिया है। मातृ मृत्यु अनुपात को प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर मातृ मृत्यु की संख्या के रूप में परिभाषित जाता है। टॉप तीन राज्य देख लेते हैं। टॉप पर केरल रहा है, जिसमें 30 लाख जीवित जन्म है। दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र, जिसपे 38 लाख जीवित जन्म है। तीसरे स्थान पर तेलंगाना है, जिसमें छप्पन लाख जीवित जन्म है। रिपोर्ट को जारी की है स्वास्थ्य मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिप्री द्वारा जारी इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर रिपोर्ट 2021 में हथियारों के सबसे बड़े आयातक देश के रूप में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, यानी सऊदी अरब और भारत। सिप्री का फुल फॉर्म है Stockholm International Peace and Research Institute. SIPRI ने इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर 2021 पर अपनी नवीनतम रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत और सऊदी अरब वर्ष 2017 से 21 के बीच हथियारों के सबसे बड़े आयातक के रूप में उभरे हैं। दोनों देशों की वैश्विक हथियारों की बिक्री में 11% की हिस्सेदारी है। और इसमें टॉप तीन देश हैं। टॉप पर भारत और सऊदी अरब हैं, जिसमें 11% हिस्सेदारी है। दूसरे स्थान पर मिस्र है 5.7% के साथ। तीसरे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है 5.4% के साथ। रिपोर्ट को जारी किया है सिप्री ने। इसका मुख्यालय है स्टॉकहोम, स्वीडन में। Next question, London and Partners द्वारा जारी वैश्विक रिपोर्ट डिजिटल शॉपिंग वैश्विक निवेश 2021 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, दूसरा स्थान रहा है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। लंदन एंड पार्टनर्स द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत डिजिटल शॉपिंग कंपनियों के लिए दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक उद्यम पूंजी निवेश केंद्र है, जो 2020 में 8 बिलियन डॉलर से बढ़कर 2021 में 22 बिलियन डॉलर हो गया है। भारत का बेंगलुरु शहर वर्ष 2021 में डिजिटल शॉपिंग में 14 अरब डॉलर मूल्य के वेंचर कैपिटल निवेश के साथ विश्व स्तर पर शीर्ष पर रहा है। इसके बाद गुरुग्राम 4 अरब डॉलर के साथ सातवें और मुंबई 3 अरब डॉलर के साथ दसवें स्थान पर रहा है। और इसमें टॉप तीन देश रहे हैं। टॉप पर रहा है अमेरिका इक्यावन बिलियन डॉलर के साथ, दूसरे स्थान पर भारत 22 बिलियन डॉलर के साथ और तीसरे स्थान पर चीन 14 बिलियन डॉलर के साथ। और इस रिपोर्ट को जारी किया है लंदन एंड पार्टनर्स ने। इसका मुख्यालय है इंग्लैंड के लंदन में, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वी डेम द्वारा जारी डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 ऑटोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, तिरानवे स्थान पर। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। वी डेम संस्थान की डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 ऑटोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर रिपोर्ट के अनुसार भारत को दुनिया के शीर्ष 10 निरंकुश देशों में स्थान दिया गया है और 179 देशों में लिबरल डेमोक्रेसी सूचकांक में तिरानवे स्थान पर रहा है। लिबरल डेमोक्रेटिक सूचकांक में सभी देशों को उनके स्कोर के आधार पर चार शासन प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है। लिबरल डेमोक्रेसी इलेक्टोरल डेमोक्रेसी, इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी और क्लोज्ड ऑटोक्रेसी। इसमें शीर्ष पर तीन देश रहे हैं, पहले पर स्वीडन, दूसरे पर डेनमार्क, तीसरे पर नॉर्वे रहा है। इस रिपोर्ट को जारी किया है गोथेनबर्ग विश्वविद्यालय ने और मुख्यालय है स्वीडन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी भारत। भारतीय निशानेबाजों ने मिस्र के काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2022 में कुल सात पदक जीते, जिनमें चार स्वर्ण, दो रजत और एक कांस्य पदक शामिल हैं। टॉप तीन देश हैं, भारत टॉप पर है सात पदकों के साथ, जिसमें चार गोल्ड, दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल है। दूसरे स्थान पर नॉर्वे है छह मेडल के साथ, तीसरे स्थान पर फ्रांस है तीन मेडल के साथ। और इन खेलों का आयोजन काहिरा मिस्र में हुआ था, ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कॉच ग्रुप द्वारा वर्ष 2022 में जारी Skoch state of governance ranking 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है option D Andhra Pradesh. Important point discuss करते हैं। Skoch state of governance report एक वार्षिक रिपोर्ट है जिसमें राज्यों को राज्य, जिला और नगर पालिका स्तर पर विभिन्न परियोजनाओं में उनके प्रदर्शन के अनुसार रैंकिंग दी गई है। आंध्र प्रदेश ने लगातार दूसरे वर्ष नंबर वन स्थान हासिल किया है और टॉप तीन राज्य हैं इसमें, टॉप पर आंध्र प्रदेश, उसके बाद पश्चिम बंगाल, तीसरे पर ओडिशा है। और रिपोर्ट को जारी किया है स्कॉच ग्रुप ने। Next question, ICC test ranking में दुनिया के नंबर वन ऑलराउंडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा ने श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के पहले मैच में शानदार प्रदर्शन किया, जिससे कि वह 406 अंक के साथ ऑलराउंडर रैंकिंग में पहले पायदान पर पहुंच गए हैं। और इसमें टॉप तीन खिलाड़ी आपको बता देता हूं। टॉप पर हैं रविंद्र जडेजा 406 अंक के साथ, दूसरे पर हैं जेसन होल्डर तीन सौ बयासी अंक के साथ और तीसरे पर हैं रविचंद्रन अश्विन तीन सौ सैंतालीस अंक, अंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कैस्टेलम एआई द्वारा जारी वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे ज्यादा प्रतिबंधित देश कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रूस देश। कैस्टेलम एआई द्वारा जारी वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार यूक्रेन पर आक्रमण करने के कारण रूस को 2778 नए प्रतिबंधों का सामना करना पड़ा है, जिससे कि रूस दुनिया का सबसे ज्यादा प्रतिबंधित देश बन गया है। रूस के खिलाफ अब कुल 5530 प्रतिबंध हो गए हैं। रूस ने अब कई प्रतिबंधों के मामले में ईरान और उत्तर कोरिया जैसे देश, देशों को भी पीछे छोड़ दिया है। तो टॉप तीन देश आपको बता देता हूं जिनके ऊपर सबसे ज्यादा प्रतिबंध है। टॉप पर है रूस 5530 प्रतिबंध के साथ, दूसरे पर है ईरान 3616 प्रतिबंध के साथ, तीसरे पर है सीरिया 2608 प्रतिबंध के साथ। और इस रिपोर्ट को जारी किया है कैस्टेलम एआई ने। इसका मुख्यालय है अमेरिका के न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं।
फ्रीडम हाउस द्वारा जारी freedom in the world 2022 the global expansion of authoritarian rule नामक रिपोर्ट में भारत को 100 में से कितने अंक मिले हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छियासठ अंक। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को दुनिया के आंशिक रूप से मुक्त देशों की श्रेणी में रखा गया है। ये रिपोर्ट विभिन्न देशों में चुनावी प्रक्रिया, राजनीतिक बहुलगाव, भागीदारी और सरकारी कामकाज जैसे राजनीतिक अधिकारों के संकेतकों के आधार पर स्कोर प्रदान करती है। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में पचासी देशों को स्वतंत्र, छप्पन को आंशिक रूप से स्वतंत्र और 69 को स्वतंत्र नहीं करार दिया गया है। सबसे अधिक मुक्त देशों की सूची आपको बता देता हूँ। इसमें न्यूजीलैंड है, कनाडा है, उरुग्वे है, नीदरलैंड है, लग्जमबर्ग है, आयरलैंड है और डेनमार्क के अलावा फिनलैंड, स्वीडन और नॉर्वे भी हैं जिन्होंने सौ अंक हासिल किए हैं। सबसे खराब स्कोर करने वाले देशों की सूची भी आपको बता देता हूँ। इसमें है दक्षिण Sudan, Syria, Tibet, Turkmenistan, Eritrea और उत्तर कोरिया। रिपोर्ट को जारी किया है फ्रीडम हाउस ने। इसका मुख्यालय है अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमओएसपीआई द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में वर्तमान कीमतों पर प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है option C Telangana. Important points, MoSPI सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर के मामले में तेलंगाना भारत के एक करोड़ से अधिक आबादी वाला शहर राज्य बना है। तेलंगाना का सकल राज्य घरेलू मूल्य यानी जीएसडीपी 2011-12 में तीन लाख उनसठ हजार चार सौ चौंतीस करोड़ रुपए से बढ़कर 2021-22 में ग्यारह लाख चौवन हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Centre for science and environment state of India द्वारा वर्ष 2022 में जारी पर्यावरण रिपोर्ट के अनुसार सतत विकास suchkank 2021 में भारत के स्थान पर रहा है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 120वें स्थान पर। इस suchkank में सभी देशों को 100 अंकों के आधार पर स्थान दिया गया है। भारत का स्कोर 60.07 है। पिछले साल भारत की रैंक 117 थी। ये suchkank सतारह सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में देश की कुल प्रगति को मापता है। नवीनतम रैंकिंग के साथ भारत अब पाकिस्तान को छोड़कर सभी दक्षिण एशियाई देशों से पीछे है। पाकिस्तान एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। भारत से आगे दक्षिण एशियाई देशों में नाम भूटान पचहत्तरवें स्थान पर, श्रीलंका सतासीवें स्थान पर, नेपाल छियानवें स्थान पर और बांग्लादेश एक सौ नौवें स्थान पर है। शीर्ष तीन देश हैं इस रिपोर्ट में, फिनलैंड टॉप पर, उसके बाद स्वीडन, तीसरे स्थान पर डेनमार्क। और रिपोर्ट को जारी किया है centre for science and environment state of India. Next question हमारा, नाइट फ्रैंक द्वारा जारी द वेल्थ रिपोर्ट 2022 के अनुसार विश्व स्तर पर अरबपतियों की आबादी में सबसे अधिक संख्या के मामले में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तीसरे स्थान पर।
इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। भारत में ultra high net worth individuals की संख्या 2021 में 11 प्रतिशत सालाना बढ़कर 145 अरबपतियों की हो गई है, जो एशिया पैसिफिक क्षेत्र में सबसे अधिक प्रतिशत वृद्धि है। Ultra high net worth individuals ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी कुल संपत्ति 30 मिलियन यूएस डॉलर से अधिक या इंडियन रुपीस में 226 करोड़ रुपए है। इस रिपोर्ट में भारतीय शहरों की सूची में बेंगलुरु में सबसे अधिक 17.1 प्रतिशत अरबपतियों की वृद्धि हुई है। दूसरे स्थान पर दिल्ली में 12.4 प्रतिशत से और तीसरे स्थान पर मुंबई में 9 प्रतिशत से वृद्धि हुई है। और इस सूची में शीर्ष पर तीन देश हैं, अमेरिका शीर्ष पर है, उसके बाद चीन है और उसके बाद तीसरे स्थान पर भारत है। रिपोर्ट को जारी की है नाइट फ्रैंक ने और इसका मुख्यालय है इंग्लैंड के लंदन में। Next question, tennis ATP ranking में दुनिया के नंबर एक पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, डैनियल मेदवेदेव। रूस के Daniil Medvedev tennis ATP ranking में नंबर एक स्थान पर पहुँचने वाले सत्ताईसवें खिलाड़ी बन गए हैं। मेदवेदेव ने एटीपी रैंकिंग में सर्बिया के नोवाक जोकोविच को पीछे छोड़कर पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत के स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, तिरतालीसवें स्थान पर। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत तैंतालीसवें स्थान पर रहा है। भारत का कुल आईपी स्कोर 38.4 प्रतिशत से बढ़कर 38.6 प्रतिशत हो गया है तथा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा में 55 देशों में भारत का तैंतालीसवां स्थान रहा है। ये इस रिपोर्ट का नौवां संस्करण था, ये भी आपको याद रखना है। इस वर्ष रिपोर्ट के रिपोर्ट में पिछले 10 वर्षों के आंकड़ों का विश्लेषण किया गया है और बताया गया है कि वैश्विक आईपी में समय के साथ लगातार सुधार हुआ है। और इस रिपोर्ट में शीर्ष में तीन देश रहे हैं, पहले पर संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरे पर यूनाइटेड किंगडम और तीसरे पर जर्मनी है। और रिपोर्ट को जारी किया है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का ग्लोबल इनोवेशन पब्लिक सेंटर ने, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 की पदक तालिका में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, नॉर्वे देश ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, नॉर्वे लगातार दूसरे शीतकालीन ओलंपिक के लिए पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है, जिसमें कुल सैंतीस पदक हैं, जिसमें 16 स्वर्ण शामिल हैं। ये किसी एक शीतकालीन ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने का नया रिकॉर्ड है, ये भी आपको पता होना चाहिए। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 4 से 20 फरवरी 2022 तक चीन में आयोजित किया गया था। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 के खेल में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व पुरुष अल्पाइन स्कीयर आरिफ खान ने किया था।
और बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में शीर्ष देश रहा है नॉर्वे सैंतीस पदक के साथ। दूसरे स्थान पर जर्मनी रहा है, तीसरे स्थान पर चीन रहा है, जर्मनी 27 पदक के साथ दूसरे स्थान पर और चीन पंद्रहवें, पंद्रह पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। आयोजन स्थल ये चीन के बीजिंग में हुआ है और संस्करण था इसका चौबीसवां, ये भी आपको याद रखना है। Next question, Hurun India Wealth द्वारा प्रकाशित की गई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में कोरोना महामारी के दौरान भारत में करोड़पति परिवारों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 11 प्रतिशत की। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। ह्यूरन इंडिया वेल्थ द्वारा प्रकाशित की गई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में कोरोना महामारी के दौरान भारत में करोड़पति परिवारों की संख्या में 11 प्रतिशत वृद्धि हुई है। भारत में डॉलर करोड़पति परिवारों की संख्या 2020 की तुलना में 2021 में 11 प्रतिशत बढ़कर चार लाख अट्ठावन हजार घरों में पहुँच गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार लोगों की आय तो बढ़ी लेकिन खुशी घट गई है। वर्ष 2021 में खुश रहने वाले व्यक्तियों की संख्या में गिरावट दर्ज की गई और ये बहत्तर प्रतिशत से घटकर छियासठ प्रतिशत हो गई है। सबसे अधिक करोड़पति वाले शहरों की सूची आपको बता देता हूं। इसमें टॉप पर मुंबई रहा है जिसमें 20,300 करोड़ परिवार हैं जो कि अरब करोड़पति हैं। दूसरे में दिल्ली है जिसमें 17,400 करोड़पति परिवार हैं। तीसरे पर कोलकाता 10,500 करोड़पति परिवार हैं। रिपोर्ट को जारी किया है ह्यूरन इंडिया वेल्थ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौभाग्य योजना या फिर जिसे हम सौर विद्युतीकरण योजना कहते हैं के तहत भारत के किस राज्य में सौर आधारित सिस्टम के माध्यम से विद्युतीकृत घरों की संख्या सबसे ज्यादा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान में। सौभाग्य योजना के तहत भारत के राजस्थान राज्य में सौर आधारित सिस्टम के माध्यम से विद्युतीकृत घरों की संख्या सबसे ज्यादा है। सौभाग्य योजना के तहत राजस्थान में सौर आधारित स्टैंड अलोन सिस्टम के माध्यम से एक लाख तेईस हजार छह सौ बयासी घरों की विद्युतीकरण किया गया है। और इसमें टॉप तीन राज्य रहे हैं, राजस्थान पहले स्थान पर, दूसरे पर छत्तीसगढ़ और तीसरे पर उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वैश्विक उद्यमिता मॉनिटर 2021-22 की वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार व्यवसाय शुरू करने में आसानी के मामले में भारत के स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चौथे स्थान पर। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। वैश्विक उद्यमिता मॉनिटर 2021-22 की वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार व्यवसाय शुरू करने में आसानी के मामले में भारत चौथे स्थान पर रहा है। इस वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार व्यवसाय शुरू करने में आसानी के मामले में दुबई पहले स्थान पर रहा है। वैश्विक उद्यमिता मॉनिटर दुनिया भर में उद्यमिता और उद्यमिता पारिस्थितिकी तंत्र पर सर्वेक्षण आधारित शोध करता है। जीईएम मुख्य रूप से शीर्ष शैक्षणिक संस्थानों से जुड़ी राष्ट्रीय देशों की टीमों का एक नेटवर्क संघ है, ये भी आपको याद रखना है। और इस सूची में टॉप पर तीन देश रहे हैं, टॉप पर आया दुबई, दूसरे पर नीदरलैंड, तीसरे पर स्वीडन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, 2022 में जारी the Economist Intelligence Unit EIU की रिपोर्ट के अनुसार लोकतंत्र suchkank 2021 की वैश्विक रैंकिंग में भारत के स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छियालीसवें स्थान पर।
द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक 2021 की वैश्विक रैंकिंग में भारत 6.91 अंकों के साथ छियालीसवें स्थान पर रहा है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस की डेमोक्रेसी इंडेक्स रिपोर्ट दुनिया के लोकतांत्रिक देशों की श्रेणियों को लेकर सूची जारी करता है। इस रिपोर्ट में दुनिया के देशों में लोकतंत्र की स्थिति का आंकलन पांच पैमानों पर किया जाता है: चुनाव प्रक्रिया और बहुलतावाद, सरकार की कार्यशैली, राजनीतिक भागीदारी, राजनीतिक संस्कृति और नागरिक आज़ादी। इस सूचकांक में एक से दस अंकों के पैमाने पर आधार पर रैंक तय की जाती है। और इस सूची में शीर्ष पर तीन देश रहे हैं। शीर्ष पर नॉर्वे रहा है 9.75 अंक के साथ, दूसरे पर न्यूजीलैंड 9.37 अंक के साथ और तीसरे पर फिनलैंड 9.27 अंक के साथ। और रिपोर्ट को जारी किया है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी ईआईयू। इसका मुख्यालय यूनाइटेड किंगडम के लंदन में है। Next question, TomTom traffic index 2021 द्वारा वर्ष 2022 में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ वाला शहर कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इस्तानबुल, जो कि तुर्की में है। टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स रैंकिंग 2021 द्वारा वर्ष 2022 में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार इस्तानबुल, जो कि तुर्की में है, दुनिया का सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ वाला शहर बना है। इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के टॉप 10 शहरों में भारत के भी तीन शहर शामिल हैं। भारत का मुंबई शहर दुनिया का पांचवां सबसे भीड़भाड़ वाला शहर बना है। रिपोर्ट को जारी किया है टॉमटॉम ने। Next question, TomTom traffic index 2021 द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ वाला शहर कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है option D Mumbai. Next question, विश्व स्वर्ण परिषद जिसे डब्ल्यूजीसी कहते हैं की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में किस देश का केंद्रीय बैंक सोने की खरीदारी में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है option A central bank of Thailand. Important points, विश्व स्वर्ण परिषद की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में थाईलैंड देश का केंद्रीय बैंक सोने की खरीदारी में शीर्ष स्थान पर रहा। वर्ष 2021 में सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड ने 90 मीट्रिक टन सोना खरीदा है। रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत का केंद्रीय bank reserve bank of India सोने का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार रहा है। रिपोर्ट को जारी किया है विश्व स्वर्ण परिषद ने। इसका मुख्यालय यूनाइटेड किंगडम के लंदन में है, यह भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेल्सफोर्स द्वारा जारी वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक में भारत को 100 में से कितने अंक मिले हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए तिरसठ अंक। सेल्सफोर्स द्वारा जारी ग्लोबल डिजिटल स्किल्स सूचकांक 2022 में भारत को 100 में से तिरसठ अंक प्राप्त हुए हैं। इस सूचकांक के अनुसार भारत डिजिटल कौशल तत्परता का नेतृत्व करता है।
2022 वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक डिजिटल कौशल के बारे में 19 देशों के लगभग 23,000 श्रमिकों पर एक सर्वेक्षण पर आधारित है, जिसमें काम के भविष्य पर उनके प्रभाव, नौकरी की तैयारी के बारे में चिंताएं और निरंतर सीखने का महत्व शामिल है। रिपोर्ट को जारी किया है सेल्सफोर्स ने। मुख्यालय है इसका कैलिफोर्निया, अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फोर्ब्स द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, गौतम अडानी। फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार अडानी समूह के चेयरमैन गौतम अडानी एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। उन्होंने रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है। इतना ही नहीं, इसी के साथ गौतम अडानी दुनिया के दसवें सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। और एशिया के टॉप तीन सबसे अमीर लोगों के बारे में आपको बता देता हूँ। टॉप पर हैं गौतम अडानी, उनकी नेटवर्थ है 90.1 बिलियन डॉलर। मुकेश अंबानी दूसरे स्थान पर हैं रिलायंस ग्रुप के, जिनकी नेटवर्थ है नेटवर्थ है 89.4 बिलियन डॉलर। तीसरे स्थान पर है मा हुआ टेक टेनसेंट के मालिक, जिनकी नेटवर्थ है 46.9 बिलियन डॉलर। और दुनिया के जो टॉप तीन सबसे अमीर लोग हैं उनके बारे में भी आपको बता देता हूँ। टॉप पर हैं एलन मस्क, टेस्ला के मालिक, जिनकी वार्षिक नेटवर्थ है दो सौ उनतालीस पॉइंट छह बिलियन डॉलर। दूसरे स्थान पर हैं बर्नार्ड अर्नोल्ड, जिनकी है एक सौ चौरानवे पॉइंट छह बिलियन डॉलर। तीसरे स्थान पर हैं जेफ बेजोस, अमेजॉन के मालिक, जिनकी नेटवर्थ है एक सौ तिरासी पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर। रिपोर्ट को जारी किया है फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनियर इंडेक्स ने और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। Next question, centre for monitoring Indian economy की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2022 में भारत में बेरोजगारी दर कितनी दर्ज की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 6.57%। आर्थिक think tank centre for monitoring Indian economy की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2022 में भारत में बेरोजगारी दर तेजी से गिरकर 6.57% दर्ज की गई है। ये मार्च 2021 के बाद देखी गई सबसे कम दर है। दिसंबर 2021 में बेरोजगारी दर 7.91% हो गई थी। राज्य अनुसार सबसे कम बेरोजगारी दर देख लेते हैं। इसमें सबसे कम तेलंगाना में है, उसके बाद गुजरात में है और उसके बाद मेघालय में है। और राज्य अनुसार उच्चतम बेरोजगारी कहाँ है? सबसे ज़्यादा बेरोजगारी वाले राज्य हैं हरियाणा टॉप पर है, उसके बाद राजस्थान है, तीसरे पर त्रिपुरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रांड फाइनेंस द्वारा वर्ष 2022 में जारी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 में किस भारतीय बीमा कंपनी को सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में दसवां स्थान मिला है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, जीवन बीमा निगम, जिसे हम एलआईसी कहते हैं, भारत का।
इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ब्रांड फाइनेंस द्वारा वर्ष 2022 में रिपोर्ट के अनुसार भारत की बीमा कंपनी जीवन बीमा निगम 2021 में विश्व की दसवीं सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड कंपनी बनी है। चीन की पिंग एन इंश्योरेंस कंपनी दुनिया का सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल इंश्योरेंस ब्रांड बनी है और इसे पहला स्थान हासिल हुआ है। रिपोर्ट को जारी किया है ब्रांड फाइनेंस ने, मुख्यालय है इसका लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रांड फाइनेंस द्वारा वर्ष 2022 में जारी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 में विश्व की किस बीमा कंपनी को सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में पहला स्थान मिला है? तो इसका सही आंसर है option A, Ping An insurance company जो कि चीन की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व इस्पात संगठन द्वारा वर्ष 2022 में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, चीन देश। विश्व में इस्पात संगठन द्वारा वर्ष 2022 में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार चीन विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश बना है। चीन ने 2021 में 1032.8 मिलियन टन स्टील का उत्पादन किया है। 2021 में चीन के उत्पादन में तीन प्रतिशत की गिरावट आई है। विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार भारत विश्व में इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश बना है और इस रिपोर्ट को जारी किया है विश्व इस्पात संगठन ने और इसका मुख्यालय है ब्रुसेल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है option D, Bharat. Next question, वर्ष 2022 में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में भारत के स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, पचासीवें स्थान पर। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 को जारी किया है, जिसमें भारत 40 के स्कोर के साथ पचासीवें स्थान पर आया है। समग्र तौर पर यह सूचकांक दर्शाता है कि पिछले एक दशक में छियासी प्रतिशत देशों में भ्रष्टाचार पर नियंत्रण की स्थिति या तो काफ़ी हद तक स्थिर या खराब रही है। इस रैंकिंग में डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड ने अट्ठासी के स्कोर के साथ संयुक्त रूप से शीर्ष स्थान हासिल किया है, ये भी आपको याद रखना है। पाकिस्तान का स्थान इसमें एक सौ चालीसवां रहा है। सबसे निचला स्थान दक्षिण सूडान का रहा है। जारी किया है इस रिपोर्ट को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल और इसका मुख्यालय है जर्मनी के बर्लिन में, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2022 में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, डेनमार्क और न्यूजीलैंड। वर्ष 2022 में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 रैंकिंग में डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड ने अट्ठासी के स्कोर के साथ संयुक्त रूप से शीर्ष स्थान हासिल किया है और इसको जारी किया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल और इसका मुख्यालय जर्मनी बर्लिन में है। Next question, brand finance global 500 report के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी टाटा समूह कौन से स्थान पर रही है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अठहत्तरवें स्थान पर।
भारतीय कंपनी टाटा समूह भारत से और दक्षिण एशिया में भी सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में उभरा है। टॉप 100 में शामिल होने वाला ये देश का इकलौता ब्रांड है। टाटा समूह की वैश्विक रैंक 78 है। Next question, brand finance global 500 report के अनुसार दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका सही आंसर है option A, Apple company. Brand finance 2022 global 500 report के अनुसार एप्पल ने 2022 में भी सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में अपनी स्थिति बरकरार रखी है, ये आपको पता होना चाहिए। 2022 में एप्पल का ब्रांड वैल्यूएशन 355.1 बिलियन डॉलर दर्ज किया गया था, गया है, जो पिछले साल की तुलना में 35% अधिक है। ये ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 रैंकिंग इतिहास में दर्ज की गई अब तक की सबसे अधिक ब्रांड वैल्यू है और इस वैल्यू में टॉप तीन मूल्यवान कंपनियां रही हैं। फर्स्ट पर एप्पल, दूसरे पर अमेजॉन और तीसरे पर गूगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2021 में फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार सर्वाधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ियों की लिस्ट में भारतीय शटलर पीवी सिंधु किस स्थान पर रही हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, सातवें स्थान पर। सिंधु 7.2 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ भारत की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट हैं। नाओमी ओसाका शीर्ष स्थान पर रही हैं, इनकी कमाई 57.3 मिलियन डॉलर की है। टॉप तीन खिलाड़ियों के नाम आपको बता देता हूं जिनकी कमाई सबसे ज़्यादा है। तो टॉप पर हैं नाओमी ओसाका जापान की, दूसरे पर है सेरेना विलियम्स अमेरिका की और तीसरे पर है वीनस विलियम्स अमेरिका की। और पीवी सिंधु सातवें स्थान पर रही हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार 2021 में सर्वाधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, नाओमी ओसाका। जापानी टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका वर्ष 2021 में दुनिया में सर्वाधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ियों में शीर्ष पर हैं। नाओमी ने पिछले साल इनामी राशि और विज्ञापनों से करीब 424 करोड़ रुपए कमाए, जो एक कैलेंडर वर्ष में किसी महिला खिलाड़ी की सर्वाधिक कमाई है। और टॉप तीन के आपको नाम बता देता हूँ। टॉप पर है नाओमी ओसाका, दूसरे पर है सेरेना विलियम्स, तीसरे पर है वीनस विलियम्स और रिपोर्ट को जारी किया है फोर्ब्स ने, यह भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय हवाई अड्डा ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए वैश्विक सूची में आठवें स्थान पर आया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया के शीर्ष 10 बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों में से एक है जो समय पर प्रस्थान सुनिश्चित करता है। तो टॉप तीन हवाई अड्डों के बारे में आपको बता देता हूँ। पहले स्थान पर है मियामी हवाई अड्डा जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है। दूसरा है फुकुओका हवाई अड्डा जापान का। तीसरे स्थान पर है हानेडा हवाई अड्डा जापान का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Atal ranking of institutions on innovation achievements 2021 में किस आईआईटी संस्थान ने पहला स्थान हासिल किया है? तो इसका सही आंसर है option B IIT Madras. IIT Madras ने लगातार तीसरे वर्ष Atal ranking of institutions on innovation achievements 2021 में पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा भारतीय शहर स्टार्टअप राजधानी बनकर उभरा है? तो इसका सही आंसर है option A Delhi. Next question, one सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार पिछले दो वर्षों में भारत देश के कुल वन और वृक्षों से भरे क्षेत्र में कितनी बढ़ोतरी हुई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बाईस वर्ग किलोमीटर, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा वन क्षेत्र किस राज्य में है? तो इसका सही आंसर है option D Madhya Pradesh. Friends, इस रिपोर्ट से दो तीन क्वेश्चन है, तो ये रिपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में किसी न किसी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो ये आपको याद रखने हैं सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार वन क्षेत्र में अधिक अधिकतम बढ़ोतरी किस राज्य में हुई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में छह वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत के व्यापार भागीदार के रूप में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अमेरिका ने। संयुक्त राज्य अमेरिका कैलेंडर वर्ष 2021 में 112 पॉइंट बिलियन डॉलर के व्यापार के साथ भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना है। अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर चीन रहा है। इसमें टॉप तीन देश रहे हैं, पहले पर अमेरिका, दूसरे पर चीन, तीसरे पर संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल्सफोर्स द्वारा जारी वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी भारत देश। Next question, Chilka development authority द्वारा जारी वार्षिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत में अब कितने प्रतिशत घासों का हिस्सा चिल्का झील में है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी तैंतीस प्रतिशत। Important information, Chilka development authority द्वारा जारी वार्षिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत के 33 प्रतिशत घासों का हिस्सा चिल्का झील में है। चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी के सर्वेक्षण के अनुसार दुनिया भर में कम होती समुद्री घासों की तुलना में भारत में इसकी वृद्धि हो रही है। सर्वेक्षण में समुद्री घास की वनस्पति एक सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पाई गई, जो कि पिछले साल के सर्वेक्षण में 169 वर्ग किलोमीटर से अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक निवेश रुझान मॉनिटर रिपोर्ट 2021 को किसने जारी किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी यूएनसी टैड, ये आपको याद रखना है। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन द्वारा ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ट्रेड रिपोर्ट 2021 को जारी किया गया है। इस रिपोर्ट में 2022 के 22 में वैश्विक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई के दृष्टिकोण को सकारात्मक बताया गया है और साथ ही वह ये भी बताया गया है कि 2021 की रिबाउंड ग्रोथ रेट को दोबारा प्राप्त करने की संभावना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में अनुसूचित अनुसूचित जाति के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों की संख्या में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र भारत में छियानवे हज़ार आठ सौ पाँच अनुसूचित जाति के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है। शीर्ष तीन राज्यों के नाम आपको बता देता हूँ। शीर्ष पर है महाराष्ट्र, दूसरे स्थान पर है तमिलनाडु, तीसरे स्थान पर है Rajasthan. Next question, global consulting firm Deloitte की report Deloitte global powers of retailing 2022 के अनुसार रिलायंस रिटेल लिमिटेड विश्व में किस स्थान पर रही है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए छप्पनवें स्थान पर। ग्लोबल कंसल्टिंग फर्म डेलाइट की report Deloitte global powers of retailing 2022 के अनुसार भारतीय ब्रांड रिलायंस रिटेल वित्त वर्ष 2020 के लिए खुदरा राजस्व वृद्धि के आधार पर शीर्ष 250 की सूची में छप्पनवें स्थान पर रही है। डेलाइट की global powers of retailing 2022 report वैश्विक आर्थिक परिदृश्य और रिटेलिंग उद्योग पर इसके प्रभाव की समीक्षा करती है। शीर्ष तीन कंपनी के नाम आपको बता देता हूँ। पहले पर है वॉलमार्ट इंक, दूसरे पर है अमेजॉन इंक, तीसरे पर है कॉस्टको होलसेल कॉरपोरेशन। और इस रिपोर्ट को जारी किया है डेलाइट ने और मुख्यालय है इंग्लैंड के लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेलाइट 2022 CXO sustainability report the disconnected between ambition and impact के अनुसार जलवायु परिवर्तन को लेकर चिंता के मामले में भारतीय कंपनियां किस स्थान पर हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी पांचवें स्थान पर। यह भी आपको याद रखना है। Deloitte 2022 CXO sustainability report the disconnect between ambition and impact के अनुसार जलवायु परिवर्तन को लेकर चिंता के मामले में भारतीय कंपनियां पांचवें स्थान पर हैं। डेलाइट 2022 CXO sustainability report व्यापार जगत के नेताओं और कंपनियों की चिंताओं और जलवायु परिवर्तन और स्थिरता से संबंधित कार्यों की जांच करती है। रिपोर्ट को जारी किया है डेलाइट टॉच लोहमात्सु लिमिटेड ने।
Next question, inequality kills report 2021 को किसने जारी किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ऑक्सफैम इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त, जिसे हम ODF plus कहते हैं, गांव की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी तेलंगाना। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त गांवों की सूची में तेलंगाना देश पहले स्थान पर रहा है। राज्य में 14,200 गांवों में से तेरह हज़ार सात सौ सैंतीस गांव ODF plus सूची में हैं, जो छियानवे पॉइंट चौहत्तर फीसदी है। इसके बाद तमिलनाडु में 4,432 गांव, जो कि पैंतीस पॉइंट तीन नौ प्रतिशत है, और कर्नाटक है तीसरे स्थान पर 1511 गांव, जिसमें पाँच पॉइंट पाँच नौ प्रतिशत है। ODF का मतलब है open defecation free. Next question हमारा, जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। जम्मू और कश्मीर जल्द ही जिला स्तर पर सुशासन सूचकांक रखने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है। इसके बाद इसके द्वारा जम्मू कश्मीर में पारदर्शिता, जवाबदेही और नागरिकों की भागीदारी बढ़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नौवीं यूएस ग्रीन बिल्डिंग काउंसिलिंग में भारत 146 परियोजनाओं के साथ किस स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी तीसरे स्थान पर। इस रिपोर्ट में चीन पहले तथा कनाडा दूसरे स्थान पर रहा है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फोर्ब्स द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एलन मस्क, जो कि टेस्ला के मालिक हैं। तो ये था फ्रेंड्स आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको सूचकांक जनवरी से मार्च 2022 तक कंप्लीटली करवा दिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, wish you all the best.